दोस्तों, आपके माइंड में भी current account को लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको current account के बारे में बताऊंगा सब कुछ A to Z। जैसे current account किसे खुलवाना चाहिए, current account कब खुलवाना चाहिए, क्या current account में हमको इंटरेस्ट मिलता है, क्या हमें ट्रांजैक्शन पर किसी तरह का चार्जेस पे करना होता है, इसी तरह के बहुत सारे कन्फ्यूज़न लोगों में फैले हुए हैं। तो अगर आपने वीडियो पूरी देख ली तो इस बात का मैं दावा करता हूं कि आपके पास और आपके माइंड में current account को लेकर कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रह जाएगा। तो मैं हूँ Advocate जीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल business field. सबसे पहली बात तो ये होती है कि आखिर current account की हमें ज़रूरत क्यों होती है। देखिए, अगर आप कोई बिजनेसमैन हैं या आप कोई प्रोफेशनल हैं और आपके पास बहुत सारे ट्रांजैक्शन होते हैं, मतलब बहुत सारे लोगों को पैसा देना होता है या बहुत सारे लोगों से चेक लेना होता है या पैसा लेना होता है या अकाउंट में पैसा लेना होता है या अकाउंट ट्रांसफ़र करना होता है, तो इस तरह से अगर आपके पास बहुत सारे ट्रांजैक्शन होते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप current account ज़रूर खुलवा लें। क्योंकि अगर आप सेविंग अकाउंट से सारे ट्रांजैक्शन करते हैं तो सबसे पहली बात तो आपको इतनी ज़्यादा ट्रांजैक्शन करने के लिए बैंक से इजाज़त नहीं मिलती है, वो आपके पास एक लिमिट देता है कि आप इस लिमिट से ज़्यादा आपको कोई ट्रांजैक्शन नहीं करना है। और दूसरी बात, अगर आप सेविंग अकाउंट में बिजनेस के चीज़ों को अगर आप इन्वॉल्व करते हैं तो ये आपके लिए फ्यूचर में आपको दिक्कत कर सकता है। अब दूसरी बात आती है कि current account कौन ओपन करा सकते हैं, who can open current account. देखिए, current account खुलवाने के लिए अगर आपको एक इंडिविजुअल हैं तब भी आप current account ओपन करा सकते हैं। अगर आपकी कोई कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड फर्म है, पब्लिक लिमिटेड फर्म है, या कोई हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, या कोई प्रोप्राइटरशिप की फर्म है, या कोई पार्टनरशिप की फर्म है, आपके पास कोई हॉस्पिटल है, कुछ भी ऐसा है, कोई इंस्टीट्यूट है, तब इस केस में आप बहुत ही आसानी से अपने लिए current account खुलवा सकते हैं। थर्ड नंबर, क्या current account में जो बैलेंस हमारे पास होता है या जो पैसा हमारा जो है वो बैंक में डिपॉजिट होता है, क्या हमें उस पर कोई इंटरेस्ट मिलता है? तो देखिए, current account में आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता, या आप कह सकते हैं कि आपको 0% इंटरेस्ट मिलता है। कहने का मतलब ये है कि आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है। हाँ, अगर आप सेविंग अकाउंट में जमा करते हैं पैसे या उसमें आपका बैलेंस होता है सेविंग अकाउंट में, तो उस पैसे पर आपको 3 से 4% का इंटरेस्ट मिल जाता है, लेकिन current account में आपको कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है। अब चौथी बात ये आती है, क्या current account में हमें कोई minimum balance मेंटेन करना होता है? देखिए हाँ, तो current account में आपको अपना minimum balance भी मेंटेन करना होता है। जैसे बहुत सारे बैंकों में 10,000 है, किसी बैंक में 25,000 है। इसी तरीके से ये जो minimum balance का अमाउंट है ये बैंक टू बैंक डिपेंड करता है। आप कौन सी बैंक में अपना current account ओपन करा रहे हैं, उस बैंक में क्या रूल है वो उस पर डिपेंड करता है। इसी तरीके से बात आती है ट्रांजैक्शन लिमिट की। देखिए, अगर आप सेविंग अकाउंट में अगर ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसमें आपको एक लिमिट मिलती है कि आप इस लिमिट से ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हैं, इतनी बार से ज़्यादा आप पैसे जमा नहीं कर सकते हैं या इतनी बार से ज़्यादा आप पैसे निकाल नहीं सकते हैं। लेकिन जब आप current account ओपन कराते हैं तो इसमें आपको ट्रांजैक्शन पर कोई लिमिट नहीं होती है। आप एक दिन में जितने मर्जी उतने ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जितने मर्जी उतने पेमेंट ले सकते हैं, जितनी मर्जी उतनी पेमेंट दे सकते हैं। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि बहुत सारी बैंकें हैं उन्होंने कैश डिपॉजिट और कैश विड्रॉल पर कुछ लिमिट ज़रूर लगा रखी है। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आप उस लिमिट से ज़्यादा नहीं निकाल सकते। हाँ, अगर आप उस लिमिट से को क्रॉस करते हैं और उसके बाद भी कैश डिपॉजिट या कैश विड्रॉल करते हैं एक लिमिट से ज़्यादा, तो आपको उसके लिए कुछ चार्जेस ज़रूर देने होते हैं। अब चौथी नंबर बात यह है कि आपके मन में ये भी आता होगा क्या हमें कोई चार्जेस भी पे करने पड़ते हैं। देखिए, जो सबसे पहली बात तो ये है कि current account में जो ट्रांजैक्शंस होते हैं उन पर कोई रोक टोक नहीं है, आप कर सकते हैं। सपोज़ करिए आपको किसी को नेफ्ट करना है, RTGS करना है, किसी को ऑनलाइन ट्रांसफ़र करना है, किसी को पेमेंट करनी है, है ना, या किसी से पेमेंट लेनी है, आप कितना भी कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि कैश विड्रॉल और कैश डिपॉजिट पर लिमिट रखी जाती है। जैसे आप एक दिन में 25,000 से ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, आप कुछ इस तरह का कुछ भी बैंक जो है वो बैंक डिपेंड करता है कि उन्होंने क्या लिमिट रखी है कैश ट्रांजैक्शंस पर। और इसके अलावा अगर आप डुप्लीकेट स्टेटमेंट निकलवाते हैं तब आपको चार्जेस पे करने होते हैं। अगर आपकी चेक बाउंस हो जाती है तब आपको चार्जेस पे करने होते हैं। कुछ इसी तरह के चार्जेस हैं जो आपकी गलतियों पर ही आपको देने होते हैं, ठीक है। इसके अलावा कोई अलग से कोई और तरह का चार्जेस तो नहीं होता है। चौथी बात इसमें देखिए आपको एक फैसिलिटी और मिलती है स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस की। स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस का मतलब ये हो गया, जैसे सपोज़ करिए आपके कोई ऐसे एक्सपेंसेस हैं या ऐसे आपके खर्चे हैं जो आपके हर मंथ होते हैं। जैसे सपोज़ करिए आपको आपकी EMI है, आपकी लोन की किस्तें हैं या कुछ भी इस तरह का है, तो बैंक आपको फैसिलिटी देती है। अगर आप इसको अपने में चालू करा लेते हैं तो वो अपने आप ही हर मंथ उतनी अमाउंट से जो आपका पैसा है वो डिडक्ट हो जाता है और जिस खाते में उसे जाना है उस खाते में वो आप पहुंच जाता है। इसी के बाद अब बात कर लेते हैं कि आपको current account में कौन कौन सी फैसिलिटीज़ मिलती है। जैसे कि देखिए आजकल तो वैसे नॉर्मल अकाउंट में भी मिलने लगी, लेकिन इस वीडियो में आपको सारी बातें बताऊंगा तो देखिए बताना बनता है कि इसमें आपको cheque book, debit card, ATM card, ठीक है, और ऑनलाइन बैंकिंग, ये सारी आपको जो फैसिलिटीज़ तो मिलती हैं, क्योंकि वैसे जनरली आजकल ये सारी फैसिलिटीज़ नॉर्मल अकाउंट्स में भी मिलने लगी हैं। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करें कि इसके current account ke fayde और नुकसान, देखिए current account के अगर हम पहले फ़ायदे की बात करते हैं तो देखिए अगर आपके पास कोई पैसा आपके पास पड़ा है, कैश पड़ा है, तो वो उतना सिक्योर नहीं माना जाता। लेकिन अगर वो पैसा आपके अकाउंट में पड़ा है वो थोड़ा सा हायर सिक्योर माना जाता है। तो सबसे पहले इसका प्रॉफिट तो यही है कि आपका जो पैसा है वो current account में थोड़ा सा सिक्योर होता है। दूसरी बात, आपको एक फ़ायदा और मिलता है, आपको ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी भी मिल जाती है। ये भी आपका एक फ़ायदा होता है। सपोज़ करें बैंक देख रही है कि आपके अकाउंट में 5 लाख रुपए एवरेज बैलेंस बना रहता है, तो कभी आपको बैंक ये भी फैसिलिटी दे सकती है कि आप 50,000 रुपये अवेलेबल बैलेंस से ज़्यादा डेबिट कर सकते हो। मतलब ये आप एज ए अनसिक्योर्ड लोन भी ले सकते हैं बैंक से। तो ये एक OD यानी कि ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी भी मिल जाती है। इसी के साथ साथ देखिए जो current account होता है वो इजी टू ऑपरेट होता है, इसे आप आसानी से ऑपरेट कर सकते हैं। इसमें आपको कैश जमा करना है, चेक जमा करना है, किसी को पेमेंट करनी है, ऑनलाइन ट्रांसफ़र करना, RTGS करना है, NEFT करना है, ऑनलाइन बैंकिंग करनी है, सारे जो आपको फैसिलिटीज़ है वो मिल जाती है। ये भी इसके फ़ायदों में ही आता है। इसी के साथ साथ और इम्पॉर्टेंट जो इसके फ़ायदा है वो ये है कि इसमें आपको ट्रांजैक्शन पर कोई लिमिट नहीं होती है, आप जितना मर्जी उतना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, कोई आपको एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं देने होते हैं। बट कैश विड्रॉल और कैश डिपॉजिट में एक लिमिट होती है, उस लिमिट तक आप अगर अपने कैश विड्रॉल और कैश डिपॉजिट का ट्रांजैक्शन करते हैं तब तो कोई चार्जेस नहीं होता है, लेकिन अगर इसके बाद आप करते हैं तो आपको थोड़े बहुत चार्जेस देने पड़ जाते हैं। और इसी के साथ साथ अगर हम इसके नुकसान की बात करें, देखिए नुकसान के नाम पर तो मुझे सिर्फ एक ही नुकसान समझ में आता है कि देखिए सेविंग अकाउंट में अगर आपका पैसा जो आपके अकाउंट में बैलेंस है उस पर आपको इंटरेस्ट मिलता है, लेकिन current account में आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता है। अब बात कर लेते हैं कि current account को आप कैसे ओपन करा सकते हैं। देखिए current account को ओपन कराने के लिए सपोज़ करिए सबसे पहले तो आपको फ़ोटो की ज़रूरत पड़ती है, फ़ोटोग्राफ। जैसे सपोज़ करिए अगर आप प्रोप्राइटरशिप फर्म के लिए current account खुलवा रहे हैं तो उसमें आपको जो प्रोप्राइटर है उसके फ़ोटो की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप पार्टनरशिप फर्म के लिए हैं तो उसके जो पार्टनर्स हैं उनके फ़ोटोज़ की ज़रूरत पड़ेगी। इस तरह जो कंपनी के जो डायरेक्टर्स होते हैं उनके फ़ोटोज़ की ज़रूरत पड़ती है, उनके आइडेंटिटी प्रूफ की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपकी जो फर्म है वो प्रोप्राइटरशिप है तो उसका जो आपका इंडिविजुअल पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। अगर कोई फर्म पार्टनरशिप है या सपोज़ करिए पार्टनरशिप है या कंपनी है या LLP है या OPC है तो इसमें आपको फर्म के पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। इसी के साथ साथ अगर पार्टनरशिप फर्म के लिए आप current account ओपन करा रहे हैं तो इसमें आपको पार्टनरशिप डीड की भी ज़रूरत पड़ती है। इसी के साथ अगर आप किसी कंपनी के लिए करा रहे हैं तो उसमें आपको article of association, certificate of incorporation की भी ज़रूरत पड़ती है। इसी के साथ आपकी कुछ बेसिक डिटेल की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी, आपका एड्रेस, ठीक है। और इसी के साथ साथ जो भी जैसे सपोज़ के प्रोप्राइटरशिप फर्म के लिए अगर आप current account खुलवा रहे हैं तो उस प्रोप्राइटर के पास एक अपना सेविंग अकाउंट भी होना चाहिए, क्योंकि वो जो अकाउंट खोलते हैं current account उसमें एक minimum balance होता है। जैसे सपोज़ करिए जैसे मैंने बताया 10,000 रुपये से ओपन होता है या 25,000 रुपये से ओपन होता है, तो वो जो एक चेक है वो उनको सेविंग अकाउंट से ही देनी होती है। तो एक सेविंग अकाउंट का भी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो यही कुछ नॉर्मल से डॉक्यूमेंट होते हैं जिनकी ज़रूरत current account को ओपन कराने में लगती है। अब बात कर लेते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट बात, कि क्या एक से ज़्यादा current account ओपन करा सकते हैं? तो देखिए क्या होता है कि मोस्टली बैंक ये कोशिश करती हैं कि आप एक से ज़्यादा current account ना खुलवाएं, लेकिन फिर भी अगर आपको ज़रूरत पड़ती है, आपको ऐसी नीड है कि आपके पास एक से ज़्यादा current account होने चाहिए, तो इस केस में जिस भी बैंक में आपके पास current account पहले से है, ठीक है, और आप एक नई बैंक में जाते हैं current account खुलवाने, तो क्या होता है, जो नई बैंक होती है वो पहले वाली बैंक में जिसमें आपका current account है उससे एक NOC certificate की मांग करती है, मतलब नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। आपको पुरानी वाली बैंक से, मतलब जिसमें आपका पहले से current account है, वहाँ से आपको एक NOC certificate लेकर नई वाली बैंक में से NOC certificate पेश करने होते हैं, और बाकी जितने भी मैंने अभी डॉक्यूमेंट्स आपको बताए वो सारे वहाँ पर आपको अटैच करने होते हैं, और इसके बाद आपका अकाउंट जो है वो दूसरे भी खुल जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक ही current account ओपन करा सकते हैं, आप एक से ज़्यादा भी करा सकते हैं अपनी नीड के बेसिस पर। और थोड़ा सा बैंकों ने सख्ती इसलिए कर दी है क्योंकि आजकल बहुत सारे बैंक NPA हो रहे हैं, जिससे बैंक्स को जो है लॉस उठाना पड़ता है। तो बैंक्स की भी ये कोशिश होती है कि किसी तरीके से उनका पैसा मार्केट में या किसी बिजनेसमैन के पास फंसने ना पाए। और तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आप इसी तरीके से बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस को देखना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.